आज बुखार तो है लेकिन आप सब को देख के खुशी ही होती है क्योंकि आप खुश लगते हो दो दिन पहले मध्यप्रदेश गई थी वहां की जनता खुश नहीं लगती जब भी मैं 36 कड़ाती हूँ और संबोधित करती हूँ जनता को तो आप मुस्कुराते हुए दिखते हैं इसका मतलब है कि यहां हालचाल ठीक है हैं कि नहीं अच्छे हैं खास तोर से मेरी बेहने देखिए खेरागड नागवंशी राजाओं की धर्ती है राजा विरेंद्र बहादूर सिंग जी और रानी पदमावती देवी जी की कर्म भूमी है आपको शायद मालूम होगा कि पदमावती जी और इंद्रा जी का बहुत करीबी रिष्टा था पदमावती जी इलाबाद में उन्होंने पढ़ाई की उसी समय इंद्रा जी से मिली थी जब वो छोटे-छोटे थे और तब से एक अच्छा उनका एक रिष्था जुड़ा व पता चला कि पदमावती जी बहुत सेवा करती है समाज की और कई ऐसी चीजे हैं जिनमें उन्होंने समाज के लिए बड़े-बड़े कारिक किये हैं तो पंडित जी और रवीशंकर शुकल जी ने उनको प्रेरिट किया कि राजनीती में आओ और राजनीती के जरिये जनता क कि खूब अच्छी तरह से तुम सेवा कर पाओगी तो यह पुराना रिष्टा है खेरागड का हमारे परिवार के साथ इसी के तहत इंद्रा संगीत विश्व ध्याले का की स्थापना हुई और यह जो नाम इससे जुड़ा है इंद्रा का नाम यह पदमावती जी ने अपन लिए तो एक लंबा रिष्टा है एक पुराना रिष्टा है बगहेल जी ने कॉंग्रेश की तरफ से उस रिष्टे को निभाने का काम किया बहुत समय से आपकी मांग थी कि खेरागड जिला बने आपसे बगहेल जी ने यह वादा किया उप चुनाओं के समय कि करेंगे और जैसे ही जैसे ही नतीजह आया उसके तीन दिन के भीतर खेरागड का नया जिला बन गया अब जिससे पहले कि मैं लंबा भाशन शुरू करो मैं बगेल जी का भाशन खतम करती हूँ उन्होंने कहा कि घोशना उन्होंने मुझे बहुत लंबी लिस्ट दिये घोशनाओं की तो सबसे पहले मैं घोशना ही कर देती हूँ 36 गार की माताओं बेहनों के लिए महतारी नयाई योजना लागू करेंगे जिसमें प्रती सिलिंडर के रीफिल करने पर रीफिल करने पर 500 रुपे की सबसीडी आपको दी जाएगी कॉंग्रेस सरकार बनते ही प्रदेश के उन्चास लाक त्रेसट हजार उप्भुकताओं में से 42 लाक उप्भुकताओं जिनकी मानसिक खपत 200 यूनिट बिजली से कम है उनका बिजली बिल पूरी पूरी तरह से माफ होगा बाकी साथ लाक त्रेसट हजार उप्भुकताओं को 200 यूनिट तक बिजली मुफ्थ मिलेगी महिलाओ द्वारा संचालिट स्वैम सहायता समू के कर्ज को माफ किया जाएगा और महिलाओ द्वारा सक्षम योजना अंतरगट लिये गए रिन को भी माफ किया जाएगा साथ सो नए ग्रामीन और योगिक पार्क बनेंगे अभी तीन सो पार्क है आगे एक हजार ग्रामीन और योगिक पार्क हो जाएगे राज के सभी 6000 सरकारी हायर सेकंडरी और हाइ स्कूल को स्वामी आत्मानंद इंगलिश और हिंदी मीडियम स्कूलों में अपग्रेड किया जाएगा बहुत बढ़िया घोशना है यह सडक दुरघटना और अनी आकस्मिक दुरघटनाओं के लिए में 36 गार निवासियों को निशुक स्वास की सुविधा मिलेगी परिवहन व्यवसाई से जुड़े 6000 से अधिक वाहन मालिकों के 2018 तक से 726 क्रोड राशी के बकाया मोटर यान टैक्स ब्याज के कर्ज की माफी की जाएगी सरकार बनते ही किसानों से तीवरा को भी MSP में MSP में खरीदा जाएगा